कुछ महीनों पहले घड़ी चौक सुपेला से गदा चौक सुपेला तक रोड के डिवाइडर पर डिजाइनी लाइट पोल लगाया गया था। साथ ही इसकी शोभा बढ़ाने के लिए इन सभी बिजली के पोल को और आकर्षक और खूबसूरत बनाने के लिए डिजाइनर रोप लाइट भी सजाए गए थे, जो खराब हो गई थी। इन सभी रोप लाइट को निगम bhilai द्वारा बदला जा रहा है।
विगत कुछ महीने पहले घड़ी चौक से गदा चौक के सड़क के बीचों बीच बने डिवाइडर पर नए स्ट्रीट लाइट के खंभे लगाए गए थे और इसकी खूबसूरती बनाने के लिए इन खंभों को रोप लाइट से सजाया गया था। परंतु इन खंभों पर बांधे गए अवैध बैनर पोस्टर एवं कुछ व्यापारियों द्वारा तार बाँध दिए गए थे, जिसकी वजह से इन खंभों में लगे रोप लाइट बीच बीच से कट गए थे और खराब हो गए थे और कहीं ना कहीं इन खंभों की शोभा खराब हो रही थी, जिसे देखते हुए निगम bhilai ने इन रोप लाइटों को बदलते हुए नई तकनीक के प्रोफाइल लाइट लगाने का काम कर रही है।
कुछ दिन पहले आपके लोकप्रिय चैनल ने ही ये दिखाया था कि वहाँ डिजाइनर पोल के बीच में कुछ लोग अपना बैनर लगा दे रहे हैं और केबल तार को खींच के लगा दे रहे हैं, जिससे वो रोप लाइट का कटिंग हो जा रहा था और घर्षण से वो हवा में जो कि केबल लगाए थे वो घर्षण से वो लाइट कट जा रहे थे। उसको बदल कर प्रोफाइल लाइट हाई क्वालिटी की लगाई जा रही है। और बाद में फिर वो आपके संज्ञान में आने के बाद आपने जो संज्ञान दिलाया निगम को, उसके बाद फिर उसमें कार्रवाई भी की गई, केबल को उतारा गया, झंडे बैनर उतारे गए। अब उसमें जहाँ जहाँ रोप लाइट में कटिंग हुई है, जो नहीं जल रहे हैं, उसको बदल कर प्रोफाइल लाइट लगाई जा रही है, जो हाई क्वालिटी की है।
यह कार्य पूर्ण हो जाने के बाद एक बार पुनः इस रोड एवं रोड के बीचों बीच डिवाइडर पर लगे खंभों की शोभा में चार चाँद लग जाएँगे। ग्रैंड ACN news के लिए bhilai से संतोष शर्मा की report.